एवरीवन, जय हिंद। यदि आप भूतपूर्व सैनिक, एक सर्विसमैन है तो आपका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। इस वीडियो में फ्रेंड्स आपको OROP-2 से रिलेटेड काफ़ी इंपॉर्टेंट जानकारी देने वाला हूं, लेकिन उससे पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ बेल का आइकन को दबा दीजिए फ्रेंड्स। साथ ही में फ्रेंड्स आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में WhatsApp Group का लिंक मिल जाएगा, उसे जाके आप ज्वाइन कर लीजिए। उससे फ़ायदा ये होगा कि आपको जॉब की नोटिफिकेशन तुरंत मिलेगी। तो आइए देखते हैं क्या है न्यूज़। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ये न्यूज़ निकल करके आ रही है आज तक की तरफ से। वन रैंक वन पेंशन पर जैसा कि आपको पता है कि जितने भी हमारे पूर्व सैनिक हैं वो आंदोलन पे लगे हुए थे, पीसफुल प्रोटेस्ट कर रहे थे, लेकिन यहाँ पर जो है सरकार ने जो है 15 तारीख यानी 15 दिसंबर 2022 को जो पेमेंट करना था, जो टेबल जारी करना था OROP-2 का, उस पर जो है बड़ा यूटर्न लेते हुए तीन महीने का एक्स्ट्रा समय मांग लिया है, जिसके कारण जितने भी हमारे पेंशनर है, जितने भी हमारे एक सर्विसमैन भाई या बहन है, उनको काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर टेंशन हो गया है, क्योंकि उनका जो है लंबा, काफ़ी ज़्यादा लंबा यहाँ पर देखने को मिल रहा है इंतज़ार। 2019 से आज 2022 हो चुकी है और अभी तक जो है कोई भी पैसा का एक रुपया भी उनके खाते में देखने को नहीं मिला है। ऊपर से सरकार हर बार तीन महीने का एक्स्ट्रा समय मांग रही है और हर बार जो है जितने भी एक सर्विसमैन है काफ़ी ज़्यादा इससे ज़्यादा आहत होते जा रहे हैं। लेकिन आपको घबराने की बात नहीं है, क्योंकि इसका जो सुनवाई है इसके लिए जो है हमारा जो एक सर्विसमैन वेलफेयर जो सोसाइटी है वो यहाँ पर लग चुका है फ्रेंड्स, और वो पूरी कोशिश कर रहा है कि 2 जनवरी को जो सुनवाई होने वाली है, आपको बता दूं 2 जनवरी को यहाँ पर सुनवाई होने वाली है कोर्ट में कि सरकार को तीन महीने का एक्स्ट्रा समय दिया जाएगा या नहीं जा, नहीं दिया जाएगा। उसके लिए 2 जनवरी 2023 का डेट रखा गया है और 2 जनवरी 2023 को ये क्लियर हो जाएगा कि सरकार को जो है तीन महीने का एक्स्ट्रा समय मिलेगा या फिर उसको तीन महीने से पहले ही कहें तो 10 दिन या 15 दिन के अंदर ही पेमेंट करना होगा। ये 2 जनवरी 2023 को पूरा क्लियर यहाँ पर होने वाला है सिनारियो, जहाँ पर पूरा चीज़ 2 तारीख को आपको क्लियर देखने को मिलने वाला है। तो फ्रेंड्स फिलहाल वीडियो में इतना ही कुछ है। यदि कोई और इन्फॉर्मेशन निकल करके आती है वन रैंक वन पेंशन से रिलेटेड तो सबसे पहले आपको हमारे इस यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद फ्रेंड्स, thank you.